Hi everyone, welcome back to your own channel Learn to Invest में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों आज एक और Portfolio को हम रिव्यू करेंगे। तो जिनका ये Portfolio है इनका नाम है मकबूल सर एंड ये सऊदी अरबिया में रहते हैं एज एन आईटी सपोर्ट। तो इन्होंने बताया दैट इन्होंने इंडियन स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया है जनवरी 2022 से। उसके बाद कुछ टेक्निकल एंड फंडामेंटल रिसर्च करने के बाद इन्होंने फाइनली अपना Portfolio बिल्ड किया है। अभी इनके Portfolio में टोटल 21 स्टॉक्स है एंड ये चाहते हैं और क्वालिटी एंड एग्रेसिव स्टॉक्स को ये ऐड करे, तो टोटल 25 स्टॉक ये अपने Portfolio में रखना चाहते हैं। इसके अलावा इन्होंने बताया है that, uh, due to some reason there will be no financial and banking sector. Okay, तो ये फाइनेंशियल एंड बैंकिंग सेक्टर में निवेश नहीं करना चाहते। एंड, uh, उसके अलावा इन्होंने बताया that, uh, can you please suggest me with high growth portfolio with good fundamentals, small cap and mid cap, need to build one more portfolio with high C A G R with five thousand to ten thousand S I P. यानी कि इनका जो कोर Portfolio होगा 25 स्टॉक के साथ, इसके अलावा ये और एक Portfolio बनाना चाहते हैं एंड जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ small caps and mid caps होंगे, जहाँ पे हाई ग्रोथ का पॉसिबिलिटी हो एंड वहाँ पे 5 से लेके 10,000 का एस आई पी ये करेंगे। इसके अलावा जो इनका Portfolio है वहाँ पे भी 3,000 का एस आई पी होगा एंड बाई ऑन डिप्स भी ये वहाँ पे करेंगे। एंड, uh, उसके अलावा इन्होंने म्यूचुअल फंड्स में भी निवेश किया है एंड, uh, म्यूचुअल फंड में कितना इन्वेस्टमेंट करते हैं मंथली वो भी इन्होंने दिया है। ऑल्दो मैं म्यूचुअल फंड्स को तो उतना ज़्यादा ट्रैक नहीं करता, बट पर्सनली अगर बताऊँ तो मैं पराग पारिख का जो फ्लेक्सी कैप फंड है वहाँ पे करता हूँ, क्योंकि इधर, इधर पे इनके Portfolio में आपको इंडियन स्टॉक्स मिल जाएंगे, प्लस जो यूएस स्टॉक्स है वो भी मिल जाएंगे एंड जो सिंपल निफ्टी का इंडेक्स फंड है वहाँ पे मैं निवेश करता हूँ। बाकी अगर इन कंपनीज का रिटर्न आप देखेंगे, अगर आपको अच्छा लगता है तो सिंपली आप कंटिन्यू कर सकते हो। म्यूचुअल बेसिकली आप कह सकते हो सेफ रिटर्न प्रोवाइड करने के लिए होता है एंड उनको अगर लंबा टाइम आप देखो दोगे तो वहाँ पे बहुत अच्छा रिटर्न बनाया जा सकता है over the long period of time. And दोस्तों ये अपने Portfolio को नेक्स्ट 10 टू 15 इयर्स के लिए मैक्सिमम कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो चलिए अभी देख लेते हैं कि कैसा Portfolio इन्होंने बिल्ड किया है। सो, दोस्तों यहाँ पे हम चले आए हैं इनके Portfolio के ऊपर। तो टोटल इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है 1,70,000 का। करेंटली Portfolio का साइज 1,62,000 का बन चुका है एंड इनको अभी अपने Portfolio के ऊपर 7,700 का लॉस यानी कि 4.5% का लॉस हो रहा है। इनके Portfolio में टोटल 21 कंपनीज है। तो चलिए अभी देख लेते हैं कौन-कौन से वो कंपनीज है। सबसे पहला है टीसीएस। इधर पे 18,900 का इन्वेस्टमेंट है, 11.2% का वेटेज इन्होंने दिया है। अभी करेंटली 4% का लॉस इनको हो रहा है। कंपनी की अगर बात करें तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, बहुत ही अच्छा कंपनी है एंड कंपनी का अर्निंग काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो कर रहा है एंड क्योंकि सेक्टर में अभी भी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है तो आगे भी परफॉर्मेंस हम लोग इस कंपनी का काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। तो फॉर लॉन्ग टर्म आपको टीसीएस को कंटिन्यू करना चाहिए।
नेक्स्ट इनके पास है एशियन पेंट एंड एक ही क्वांटिटी इन्होंने खरीदा है, तीन हज़ार का इन्वेस्टमेंट है। मेरे हिसाब से एशियन पेंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी एंड स्टेबिलिटी आपको मिलेगा। अभी तो क्रूड का जो प्राइस है काफ़ी फ्लक्चुएटिंग था, तो एशियन पेंट का स्टॉक भी काफ़ी नीचे गिर गया, बट अभी अगर देखोगे तो धीरे धीरे करके क्रूड का भी प्राइस नीचे गिर रहा है। तो मेरे हिसाब से एशियन पेंट में अभी निवेश करने का अच्छा मौका है। तो for long term Asian paint को आप कंटिन्यू कर सकते हो, चाहो तो आगे आने वाले टाइम में थोड़ा सा वेटेज को बढ़ा सकते हो। एशियन पेंट के बाद दोस्तों नेक्स्ट इनके पास कंपनी है Jubilant Food. इधर पे काफ़ी इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है, लगभग थर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास। ट्वेंटी परसेंट का अभी करेंटली इनको हो रहा है लॉस, सेवनटीन परसेंट का वेटेज इन्होंने प्रोवाइड किया है। तो दोस्तों देखिए, मैं हमेशा बताता हूँ कि मैं पर्सनली किसी भी कंपनी में टेन परसेंट से ज़्यादा का एलोकेशन प्रोवाइड नहीं करता हूँ, चाहे वो कंपनी मुझे कितना भी अच्छा क्यों ना लगे, क्योंकि आप कह सकते हो कि जो रिस्क है वो भी कंट्रोल में होना चाहिए। सिर्फ इन्वेस्टमेंट करना एंड इतना प्रॉफिट कमाएंगे, इतना निवेश करेंगे तो इतना पैसा मिलेगा, प्रॉफिट मिलेगा, तो वो नहीं सोचना चाहिए। आपको रिस्क भी कितना इन्वॉल्व है वो भी देखना चाहिए एंड एक Portfolio अप्रोच होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हाँ मैंने इस कंपनी को स्टडी किया है, कंपनी का फंडामेंटल अच्छा है, बट टेन परसेंट तक का एलोकेशन मैं प्रोवाइड करूँगा एंड बाकी जो पैसा है वो दूसरे कंपनीज में निवेश करूँगा। तो ऐसे करके आप रिस्क को कम कर सकते हो। अगर आपने कंपनी को यहाँ पे स्टडी किया, कंपनी बहुत अच्छा लगा, बट अनफॉर्चुनेटली अगर वहाँ पे उस कंपनी में कुछ हो जाता है, कंपनी को छोड़िए, अगर सेक्टर में कुछ हो जाता है, फॉर एग्जांपल आपने ऑटो सेक्टर में निवेश किया काफ़ी ज़्यादा एंड ऑटो सेक्टर तो सिक्लिकल है, कभी डिमांड ऊपर जाएगा तो कभी डिमांड नीचे गिर जाएगा, तो वहाँ पे अगर आपने ज़्यादा एलोकेशन प्रोवाइड किया होगा तो Portfolio बेसिस पे जो रिटर्न है वो पूरा खत्म हो जाएगा। तो इस वजह से जो एलोकेशन है वो भी कंट्रोल में होना चाहिए। Jubilant Food एक आपको मिड कैप कंपनी देखने को मिलेगा, तो इधर पे सेवनटीन परसेंट का एलोकेशन इन्होंने प्रोवाइड किया। अभी ये चीज़ एक और थिंग के ऊपर भी डिपेंड करता है दैट अभी थर्टी फाइव थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया है, आगे मान लो कि अगर और भी इन्वेस्टमेंट ये करेंगे दस हज़ार का, बीस हज़ार का इस Portfolio में, तो जो Portfolio का वेटेज है वो धीरे धीरे करके कम हो जाएगा, जो कि अभी सेवनटीन परसेंट है। एज ऑफ now company की अगर बात करें तो बिजनेस अच्छा है, मुझे फंडामेंटल अच्छा लगता है, अभी भी इनएक्ट फंडामेंटल है। हाँ, सीईओ ने रेजिग्नेशन दिया है, वो एक शॉर्ट टर्म नेगेटिव इंपैक्ट है एंड पैनिक सेलिंग हो रहा है, बट मैंने खुद भी निवेश किया एंड मैं खुद भी Jubilant Food को लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू करने वाला हूँ। तो Jubilant Food अच्छा कंपनी कंटिन्यू किया जा सकता है, बट अभी Jubilant Food को छोड़कर बाकी कंपनी के ऊपर थोड़ा ध्यान दे सकते हो, वहाँ पे एलोकेशन थोड़ा बढ़ा सकते हो। ओके, Jubilant Food के बाद नेक्स्ट इनके पास कंपनी रिलायंस, 9400 का इन्वेस्टमेंट है, छः परसेंट का एलोकेशन एंड तीन परसेंट का प्रॉफिट। अच्छा कंपनी है, स्ट्रॉन्ग कंपनी है, रिन्यूअल में एंटर कर चुका है, तो वहाँ से भी काफ़ी रेवेन्यू आने वाला है, तो रिलायंस को आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट इनके पास कंपनी दीपक नाइट्राइट, 11,700 का इन्वेस्टमेंट है, आठ परसेंट का वेटेज एंड 12.8 परसेंट का प्रॉफिट इनको मिल रहा है। अगेन बहुत अच्छा मिड कैप कंपनी है एंड काफ़ी फास्ट ग्रोथ हम लोग को फ्यूचर में देखने को मिल सकता है, तो लॉन्ग टर्म के लिए दीपक नाइट्राइट को आप कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट इनके पास है इन्फोसिस, ट्वेल्व थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, आठ परसेंट का एलोकेशन एंड 9.8 परसेंट का profit. Infosys again very strong company है एंड बहुत अच्छा ग्रोथ हम लोग को देखने को मिल रहा है एंड मैनेजमेंट भी काफ़ी एग्रेसिव टाइप का इस टाइम पे देखने को मिल रहा है, तो लॉन्ग टर्म के लिए इन्फोसिस को कंटिन्यू करना चाहिए।
इन्फोसिस के बाद नेक्स्ट है I R C T C ten thousand five hundred का इन्वेस्टमेंट है, छः परसेंट का एलोकेशन, सात परसेंट का लॉस अभी इनको हो रहा है। I R C T C company के बारे में अगर बात करें तो मोनोपोली है, स्ट्रॉन्ग है, बट बिजनेस जो है अभी तक पूरी तरीके से रिकवर हुआ नहीं है। कोविड से पहले जो बिजनेस होता था तो उस लेवल तक अभी तक बिजनेस गया नहीं है, तो थोड़ा टाइम लगेगा एंड वैल्यूएशन भी थोड़ा बढ़ चुका है उस वजह से, क्योंकि सेल्स गिर गया था कोविड की वजह से। बट फॉर लॉन्ग टर्म आप कंटिन्यू कर सकते हो क्योंकि स्टिल इनके बिजनेस में कोई कॉम्पिटिटर नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास कंपनी टाटा कंज्यूमर एंड दो ही क्वांटिटी इन्होंने बाई किया, एलोकेशन एक परसेंट से भी कम का है, चार परसेंट का प्रॉफिट इनको हो रहा है। टाटा कंज्यूमर बहुत ही सेफ एंड स्ट्रॉन्ग कंपनी है एंड एफएमसीजी कंपनी है तो डिफेंसिव सेक्टर है, तो टाटा कंज्यूमर को आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो, चाहो तो आगे आने वाले टाइम में थोड़ा एलोकेशन को भी बढ़ा सकते हो। नेक्स्ट इनके पास है भारती एयरटेल, 3500 का इन्वेस्टमेंट है, दो परसेंट का एलोकेशन एंड अभी थोड़ा सा लॉस। अभी भारती एयरटेल ये जो कंपनी है अभी अगर देखोगे तो ट्रियोपोली सेगमेंट में है, एक तो वोडाफोन आइडिया है, दूसरा भारती एयरटेल है एंड तीसरा है रिलायंस जियो। तो इन तीन ही कंपनी आपको पूरे इंडस्ट्री में, पूरे सेक्टर में देखने को मिलेगा। बट फिर भी स्टिल आप कह सकते हो कि जो कंपटीशन है वो बहुत ज़्यादा है एंड क्योंकि रिलायंस जियो जो है वो नया नया आया है तो इस वजह से आप कह सकते हो कि जो ए जी आर ड्यूज़ है वो भारती एयरटेल के ऊपर बहुत ज़्यादा है। तो उस वजह से आप कह सकते हो कि काफ़ी प्रेशर अभी भी है, आगे भी रहने वाला है। तो जब तक वो कर्जा कम नहीं होता है तो मैं खुद से इंटरेस्टेड नहीं हो रहा हूँ। एंड अगर लास्ट दस साल का रिटर्न भी आप ओपन करके देखोगे भारती एयरटेल का तो कुछ खास आपको देखने को मिलेगा नहीं। बहुत सारे एनालिस्ट आपको मिलेंगे जो कि अच्छे अच्छे टारगेट प्राइस आपको प्रोवाइड करेंगे भारती एयरटेल के ऊपर। बट uh, मैं चाहूँगा कि आप खुद से थोड़ा स्टडी कीजिए, कंपनी का जो टॉप लाइन ग्रोथ है लास्ट दस साल का वो देखिए, कंपनी का प्रॉफिट है या नहीं वो देखिए, एंड जो कर्जा है वो कितना है, उसको कम करने में कितना टाइम लग सकता है वो देखिए, उसके बाद ही निवेश कीजिए। किसी भी एनालिस्ट के टारगेट के ऊपर मत जाइए। एज ऑफ now मैंने खुद निवेश नहीं किया है, मैं होता तो एग्जिट कर लेता, शॉर्ट टर्म ट्रेड के लिए सही है, बट लास्ट दस साल से कोई रिटर्न कंपनी ने बना करके नहीं दिया है। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास कंपनी बर्जर पेंट, एक ही क्वांटिटी इन्होंने खरीदा है, 0.4% का एलोकेशन, 5% का लॉस। अभी बर्जर पेंट अच्छा कंपनी, लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो, क्योंकि एशियन पेंट में आपने निवेश किया तो दोनों में से किसी एक के साथ भी जा सकते हो। उसके बाद इनके पास है विप्रो एंड 17,800 का इन्वेस्टमेंट है, 10.6% का एलोकेशन, 2.9% का अभी इनको हो रहा है लॉस। विप्रो एक स्ट्रॉन्ग कंपनी है, अच्छा कंपनी है एंड टॉप लाइन में यानी कि रेवेन्यू में अगर देखोगे तो अच्छा ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। तो विप्रो को आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हो। बट अगेन यहाँ पे प्रीवियस काफ़ी सारे वीडियोस में मैंने आपको बताया कि T C S, Infosys, Wipro, H C L Tech, ये जो चार कंपनीज है इनके लास्ट पाँच साल का अगर रिटर्न्स देखोगे तो ज़्यादा कुछ डिफरेंस आपको नहीं मिलेगा। तो जिस कंपनी का अर्निंग तेज़ी से ग्रो करे एंड प्रॉफिट तेज़ी से ग्रो करे तो उसके साथ आप जा सकते हो। एंड सारी कंपनी को मेरे हिसाब से रखने की ज़रूरत नहीं है, टॉप टू कंपनी के साथ आप जा सकते हो। अभी टॉप टू कंपनी कौन कौन से, मार्च का क्वार्टर खत्म होने वाला है, रिजल्ट आप देखिए, जिस कंपनी का अर्निंग आपको बेटर लगे एंड एट्रिशन रेट कम है तो उसके साथ आप जा सकते हो। एट्रिशन रेट का मतलब है कि कितने लोग जॉब छोड़ के जा रहे हैं, तो जिस कंपनी से कम लोग जॉब छोड़ के जा रहे हैं तो वो भी एक प्लस पॉइंट हो जाता है, क्योंकि एट्रिशन रेट अगर ज़्यादा होगा तो उससे आपको पता चलेगा कि जो वो कंपनी है वो अपने एम्प्लॉयज़ को रखने के लिए क्या करेगा, ज़्यादा सैलरी देगा एंड जब ज़्यादा सैलरी देगा तो कंपनी का प्रॉफिट कम हो जाएगा। तो जिस कंपनी में एट्रिशन कम हो तो उसके साथ भी आप जा सकते हो, वो एक प्लस पॉइंट है। टीसीएस में अगर देखोगे तो सबसे कम एट्रिशन रेट आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद नेक्स्ट है बिरला सॉफ्ट, 4700 का इन्वेस्टमेंट है, 3% का लोकेशन, 5.6% का प्रॉफिट। कंपनी की अगर बात करें तो छोटा कंपनी है, बट हम लोग को लास्ट चार साल से स्पेशली काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। तो जब तक ग्रोथ देखने को मिले तो आप बिरला सॉफ्ट को कंटिन्यू कर सकते हो। आई थिंक ये कंपनी आशीष कचोलिया के भी Portfolio में है। नेक्स्ट इनके पास है लैटिन व्यू, 8800 का इन्वेस्टमेंट है, 4.8% का एलोकेशन, 11% का करेंटली इनको हो रहा है लॉस। तो लैटिन व्यू की अगर बात करें तो दिसंबर का रिजल्ट काफ़ी अच्छा था लैटिन व्यू का, बट हैप्पीएस्ट माइंड की तरह इसका जो वैल्यूएशन इसका थोड़ा आपको हायर साइड में देखने को मिलेगा वैल्यूएशन, तो उस वजह से करेक्शन हुआ है अपने टॉप लेवल से, बट अर्निंग ग्रो कर रहा है। तो जिस कंपनी का अर्निंग ग्रो करेगा तो एट दी एंड जो स्टॉक का प्राइस है वो भी ऊपर मूव करेगा। वो चीज़ शॉर्ट टर्म में नहीं देखने को मिलता है, वो लॉन्ग टर्म में देखने को मिलता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर होल्ड करना चाहते हो तो कर सकते हो, बट अर्निंग के ऊपर आपको ध्यान देना पड़ेगा कि अर्निंग कैसे ग्रो होता है। उसके बाद नेक्स्ट इनके पास है टाटा मोटर्स एंड 1600 का इन्वेस्टमेंट है, 1% का एलोकेशन, 2.4% का प्रॉफिट। अभी मेरे हिसाब से टाटा मोटर्स कंपनी अच्छा है, ज़्यादातर लोग टाटा मोटर्स में निवेश करते हैं। टाटा का जो नेक्सॉन व्हीकल है या इनका जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है जिसने लगभग 80% का मार्केट शेयर ले रखा है पूरे इंडिया में इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट में, तो मार्केट लीडिंग कंपनी ने यही रीज़न की वजह से ज़्यादातर लोग टाटा मोटर्स में निवेश करते। बट एक्चुअली में अगर देखोगे तो इलेक्ट्रिक व्हीकल से पूरे बिजनेस का एक बहुत ही छोटा सा रेवेन्यू आता है। तो अभी तक इलेक्ट्रिक व्हीकल का बिजनेस बहुत बड़ा नहीं बना है एंड ज़्यादातर जो रेवेन्यू है टाटा मोटर्स का लगभग 80% का वो आता है जे एल आर सेगमेंट से। जे एल आर यानी कि Jaguar and Land Rover. And इस टाइम पे अगर देखोगे तो चाइना में लग चुका है लॉकडाउन, फिर से कोविड के केसेस वहाँ पे बढ़ रहे हैं। तो चाइना में जब लॉकडाउन लग गया है तो जे एल आर का जो आप कह सकते हो सबसे बड़ा सेल्स है वो चाइना से आता है एंड यूके से आता है। यूके में भी प्रॉब्लम इस टाइम पे हो रहा है एंड चाइना में भी अगर देखोगे इस टाइम में काफ़ी प्रॉब्लम है, लॉकडाउन वहाँ पे लग चुका है। तो सेल्स गिरने वाला जे एल आर का, तो उससे प्रेशर और बिल्ड होने वाला शॉर्ट टर्म में टाटा मोटर्स के लिए। लॉन्ग टर्म के लिए मेरे हिसाब से आप कंटिन्यू कर सकते हो, बट बहुत ज़्यादा रिटर्न का एक्सपेक्टेशन नहीं रखना चाहिए। अगर इस कंपनी से इनका जो पैसेंजर व्हीकल का बिजनेस है वो अलग होकर स्टॉक मार्केट में लिस्ट होता है तो वो बिजनेस में मुझे काफ़ी इंटरेस्ट है। बट एज ऑफ now मैं जो टॉप लेवल पे गया था यहाँ पे 500 के आसपास, तो तब मैंने काफ़ी हद तक प्रॉफिट बुक कर लिया था। अभी थोड़ा मोड़ा इन्वेस्टमेंट है क्योंकि काफ़ी अर्ली लेवल पे हमने निवेश किया था एंड 80, 100 देन 200 तक मैंने इन्वेस्टमेंट किया, उसके बाद छोड़ दिया और इन्वेस्टमेंट नहीं किया। बट अभी मेरे हिसाब से प्रॉफिट बुकिंग करने का टाइम है मेरे लिए। एंड टाटा मोटर्स अगर आप देखोगे इमोशन के साथ मेरे हिसाब से नहीं जाना चाहिए। इमोशन के साथ अगर जाओगे कि टाटा की कंपनी है तो निवेश करना चाहिए तो आप गलत जा सकते हो। काफ़ी सारे लोग गलत भी गए हैं।
तो इस वजह से आप कंपनी का नंबर्स देखिए। इस टाइम में टाटा मोटर्स एक लॉस मेकिंग कंपनी है। मैं कुछ नेगेटिव नहीं बताने की कोशिश कर रहा हूँ, बट रियलिटी आपको देखना चाहिए कि एक्चुअली में हो क्या रहा है। टाटा मोटर्स में निवेश करना चाहते हो इलेक्ट्रिक व्हीकल को देख के सही है, बट वहाँ से एक्चुअली में बहुत ही कम रेवेन्यू आता है, तो वो चीज़ भी आपको देखना चाहिए। एंड थोड़ा प्रेशर शॉर्ट टर्म में क्रिएट हो सकता है, तो एज ऑफ नाउ आपको थोड़ा जो एलोकेशन है वो कम रखना चाहिए। बाकी अगर स्टॉक का प्राइस गिरता है तो मौका बन सकता है। नेक्स्ट इनके पास कंपनी आईटीसी एंड बहुत ही छोटा इन्वेस्टमेंट है, 0.2% का एलोकेशन, 11% का प्रॉफिट। प्रॉफिट आईटीसी में 11% मिलना बहुत बड़ी बात है। जनवरी से अपने इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया है, तो जितना प्रॉफिट मिला बुक करके निकल सकते हो। एक्चुअली मैं आईटीसी का जो मुझे एफएमसीजी बिजनेस है बहुत पसंद है, बट एक्चुअली में अगेन वही प्रॉब्लम टाटा मोटर्स वाला कि ज़्यादा रेवेन्यू इनको आता है सिगरेट के बिजनेस से। एंड अगर देखोगे तो जो पैसा कंपनी को मिलता है, जो कैश फ्लो हो आता है सिगरेट के बिजनेस से, उसको कंपनी डालता है होटल के बिजनेस में, जो कि मुझे पर्सनली पसंद नहीं है, क्योंकि होटल के बिजनेस में काफ़ी कैश लगता है। तो इस वजह से मैंने आईटीसी में एक टाइम पर निवेश किया था, बट एग्जिट भी कर लिया है। तो आईटीसी अच्छा कंपनी है, तो एफएमसीजी का बिजनेस अगर अलग होता है तो आप सोच सकते हो, बट एज ऑफ नाउ मेरे हिसाब से थोड़ा स्लो ग्रोथ आ सकता है। नेक्स्ट है इंडियन एनर्जी एक्सचेंज एंड 5500 का इन्वेस्टमेंट है, 3.2% का एलोकेशन, 5% का लॉस। कंपनी अच्छा है, काफ़ी अच्छे मार्केट में काम करता है, लगभग मोनोपोली टाइप आप कंपनी कह सकते हो अगर आप पावर एक्सचेंजेस की बात करोगे। एंड एक्सपेक्टेड है कि जो पावर ट्रांजैक्शन है वो एक्सचेंजेस के थ्रू आगे आने वाले टाइम में और बढ़ने वाला है, तो उसका फ़ायदा इंडियन एनर्जी एक्सचेंज को मिलेगा, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट है ओएनजीसी, 807 का इन्वेस्टमेंट है, बहुत ही छोटा इन्वेस्टमेंट है, 6% का प्रॉफिट है, जितना मिल रहा है बुक करके निकलना चाहिए, क्योंकि ओएनजीसी का आप सिंपली लास्ट 10 साल का जाके चार्ट ओपन कीजिए गूगल पे एंड रिटर्न देखिए कितना रिटर्न लोगों को मिला है। तो ये आप कह सकते हो वेल्थ क्रिएटिंग कंपनी नहीं है, वेल्थ डिस्ट्रॉइंग कंपनी है। पीएसयू कंपनी में थोड़ा कम निवेश करेंगे तो ही ज़्यादा बेटर होगा। डिविडेंड तो मिल जाएगा बट स्टॉक का प्राइस उतना नहीं बढ़ेगा अगर आप लॉन्ग टर्म का चार्ट उठा करके देखोगे। तो ओएनजीसी में मेरे हिसाब से जितना पैसा इन्वेस्टमेंट किया वो लेकर निकलना चाहिए। नेक्स्ट है L N T, thirteen thousand six hundred का इन्वेस्टमेंट है, 7.5% का एलोकेशन, 10% का लॉस। अभी एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि बजट वाले दिन वो बजट पूरा देखेंगे, सरकार कितना इन्वेस्ट करेगा इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर वो देखेंगे, वो सही है, ओके, बट उसके ऊपर सिर पर सब डिसीजन बनाना वो सही नहीं है, क्योंकि एल एन टी अगर देखोगे कंपनी अच्छा है, कंपनी स्ट्रॉन्ग है, बट इसका जो बेस साइज़ है यानी कि कंपनी का जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा बन चुका है। एंड इस वजह से जब एक कंपनी काफ़ी बड़ा बन जाता है तो वहाँ पे ग्रोथ थोड़ा धीरे धीरे करके स्लो हो जाता है। तो इस वजह से एल एन टी अच्छा कंपनी, बट इसका जो ग्रोथ है वो अपना देख, आपको देखना चाहिए कि कैसा ग्रोथ आ रहा है अर्निंग्स में। तो इन्वेस्टमेंट जो किया है एज ऑफ नाउ आप कंटिन्यू कर सकते हो, खराब कंपनी ऐसा नहीं है, बट थोड़ा सा आपको वोलाटाइल चार्ट इनको, इनका देखने को मिलेगा अगर आप लॉन्ग टर्म का जाके देखोगे। तो जितना इन्वेस्टमेंट किया है इसको आप छोड़ सकते हो, बाकी कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट बढ़ा सकते हो जो कि और भी अच्छे तरीके से ग्रो करेंगे। तो कंपनी का अर्निंग आप ट्रैक ज़रूर कीजिएगा।
नेक्स्ट है सी डी एस एल छः हज़ार नौ सौ का इन्वेस्टमेंट है, फोर पॉइंट एट परसेंट का एलोकेशन, थर्टीन परसेंट का प्रॉफिट। अच्छा कंपनी है एंड डुओपोली सेगमेंट में है तो वो एक बेनिफिट है। एंड स्टॉक मार्केट में पूरे एशिया के स्टॉक मार्केट में एकमात्र डिपॉजिटरी कंपनी जो कि लिस्टेड है। रिसेंटली जो छः मिलियन का मार्क है कंपनी ने क्रॉस किया, सिक्स मिलियन कस्टमर बेस इनका बन चुका है। एंड आगे एल आई सी का जो आई पी ओ आएगा तब भी बहुत सारे और भी डीमैट अकाउंट ओपन होंगे तो उसका भी फायदा मिलेगा। जितना ग्रो Zerodha करेगा, Upstox करेगा, एंजल वन करेगा तो उसका फायदा सी डी एस एल को मिलेगा, क्योंकि उनका जो डीमैट अकाउंट है वो ओपन होता है सी डी एस एल में। तो अच्छा कंपनी है, मिड कैप कंपनी है, लॉन्ग टर्म के लिए आप कंटिन्यू कर सकते हो। नेक्स्ट है रिलैक्सो 2300 का इन्वेस्टमेंट है, वेटेज है 1.4%। तो मेरे हिसाब से चाहो तो रिलैक्सो में इन्वेस्टमेंट को थोड़ा सा और बढ़ा सकते हो। अच्छा company, strong company and market leading company है। उसके बाद जो इनके पास लास्ट कंपनी है हैवेल्स, एंड एक ही क्वांटिटी इनके पास है, 1093 का इन्वेस्टमेंट है, 0.6% का एलोकेशन, अभी थोड़ा मोड़ा प्रॉफिट। कंपनी अच्छा स्ट्रॉन्ग है एंड काफ़ी बड़ा प्रॉफिट बना करके दिया है, तो लॉन्ग टर्म के लिए हैवेल्स को आप कंटिन्यू कर सकते हो। तो दोस्तों ये था इनका पूरा Portfolio. आपको ये Portfolio कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे हिसाब से जो कुछ चेंजेस करना चाहिए एंड अगर इनकी जगह मैं होता तो मैं क्या-क्या करता वो ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर ली है। तो अभी इस Portfolio में क्या कुछ चेंजेस किया जा सकता है, सबसे पहले तो बात करते हैं जो अलग Portfolio ये क्रिएट करेंगे, स्मॉल कैप्स होंगे, मिड कैप्स होंगे। एज ऑफ नाउ मुझे जो अच्छे स्मॉल कैप्स है वो केमिकल सेक्टर में देखने को मिल रहा है। एंड स्मॉल कैप्स के ऊपर मेन चैनल पे मैंने वीडियो भी पोस्ट किया है, तीन कंपनीज थे वहाँ पे, एक तो नियोजन केमिकल था, दूसरा एंजल फाइन केम था एंड तीसरा फेयर केम ऑर्गेनिक्स था। तो इन कंपनीज के बारे में आप स्टडी कर सकते हो स्मॉल कैप्स के अंदर। एंड मिड कैप में भी दीपक नाइट्राइट आ जाता है जो कि एक और अच्छा कंपनी है। प्रिंस पाइप एक छोटा स्मॉल कैप कंपनी है। हैप्पीएस्ट माइंड भी मिड कैप के अंदर इसको आप ले सकते हो। एंड सोना कॉमस्टार भी आप कह सकते हो मिड कैप साइज कंपनी है जहाँ पे फास्ट ग्रोथ आ सकता है। केमिकल में तदवा चिंतन एक बहुत अच्छा कंपनी है तो वो भी देख सकते हो। फार्मा की अगर बात करें तो मिड कैप में लॉरस लैब में फास्ट ग्रोथ आ सकता है नेक्स्ट फोर टू फाइव ईयर्स में। आवास फाइनेंशियल एक बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर मिड कैप में आप देखोगे। एंड पॉलीकैब भी एक बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर मिड कैप में आप देखोगे। तो इन कंपनीज को चाहो तो आप अलग Portfolio में डाल सकते हो जहाँ पे फास्ट ग्रोथ आप चाहते हो, बट ऐसा नहीं कि मैंने बताया तो निवेश कर दिया। आप इनके ऊपर स्टडी कीजिए, इनके अर्निंग्स देखिए कैसा ग्रोथ आ रहा है एंड अगर आपको अच्छा लगता है एंड आपका खुद का कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है इन कंपनीज के ऊपर तो उसके बाद आप निवेश कर सकते हो। बाकी इस Portfolio की अगर बात करें तो क्योंकि आप एक ऐसा Portfolio बनाओगे जहाँ पे आप थोड़ा ज़्यादा रिस्क लेने के लिए तैयार हो, मिड कैप्स में एंड स्मॉल कैप्स में निवेश करोगे, तो डिफरेंट आपका जो कोर Portfolio है, ये जो ये जो Portfolio है इधर पे आपको क्वालिटी कंपनी में पहले एलोकेशन प्रोवाइड करना चाहिए एंड ज़्यादा एलोकेशन प्रोवाइड करना चाहिए, like T C S, Infosys, then Asian Paint, then Pidilite, उसके बाद डिवीज़ को ऐड कर सकते हो, डीमार्ट को ऐड कर सकते हो, टाइटन को आप ऐड कर सकते हो एंड uh, उसके बाद एस्ट्रल को आप चाहो तो ऐड कर सकते हो। तो ये जो क्वालिटी कंपनीज हैं इनको ऐड कर सकते हो पहले एंड uh, ज़्यादा एलोकेशन इधर पे आप प्रोवाइड कर सकते हो।
एंड उसके बाद बाकी कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। बट जो टॉप टेन कंपनी होगा इस Portfolio में तो वहाँ पे आप मैक्सिमम एलोकेशन प्रोवाइड कीजिए। एंड uh, मैंने खुद भी जो मेरे Portfolio के टॉप टेन कंपनी से वहाँ पे फिफ्टी सिक्सटी परसेंट का एलोकेशन प्रोवाइड किया है। तो वो वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप चाहो तो जाकर देख सकते हो कि मैंने कहाँ पे निवेश किया है, तो वहाँ से भी थोड़े बहुत आइडियाज़ आपको मिल जाएंगे। आपके हिसाब से दोस्तों इनके Portfolio में क्या कुछ चेंजेस करना चाहिए आप कमेंट करके ज़रूर बताना, जिससे इनको थोड़ा और बेटर हेल्प मिल पाए। तो चलिए भी देख लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में ये अपने Portfolio के जरिए कितना वेल्थ क्रिएट कर सकते। तो अभी जो हमने टोटल इन्वेस्टमेंट दिया है ये एक लाख साठ हज़ार का लिया है, क्योंकि इसी के आसपास अभी इनका Portfolio का साइज़ है। देन अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न हम यहाँ पे लेते हैं एट्टीन परसेंट एंड उसके बाद अगर टाइम पीरियड हम लेते हैं यहाँ पे फिफ्टीन ईयर्स का, तो आफ्टर फिफ्टीन ईयर्स जो इनका मैक्सिमम टाइम पीरियड है होल्ड करने का, तो आफ्टर फिफ्टीन ईयर्स करंट जो Portfolio है वन पॉइंट सिक्स लाख का, इसका साइज़ बन जाएगा नाइनटीन लाख रुपीज़ का, उन्नीस लाख का। इसके अलावा इन्होंने बताया कि एस आई पी भी करेंगे पाँच हज़ार दस हज़ार का, तो हम एक राउंड फिगर ले लेते कि अगर ये दस हज़ार का एस आई पी करते इस Portfolio में एंड अगेन एटीन परसेंट का एवरेज रिटर्न अगर इनको मिलता है एंड फिफ्टीन ईयर्स के लिए कंटिन्यू करते, तो आफ्टर फिफ्टीन ईयर्स जो टेन थाउजेंड के एस आई पी है उससे नाइन्टी वन लाख का या नाइन्टी टू लाख अप्रॉक्सीमेटली इतना वेल्थ क्रिएट ये कर सकते। यानी कि लगभग लगभग अगर हम बताएं तो इधर पे कितना होगा, यहाँ पे वन पॉइंट टू करोड़ का वेल्थ क्रिएट कर सकते जो इनका Portfolio उनके ज़रिए। साथ ही साथ ये म्यूचुअल फंड में भी निवेश करते एंड वहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली नौ हज़ार का एस आई पी ये करते एंड वो भी नौ हज़ार के एस आई पी अगर ये कंटिन्यू करते for next fifteen years and eighteen percent का एवरेज रिटर्न नहीं लेंगे, क्योंकि अगर आप म्यूचुअल फंड्स का एवरेज रिटर्न देखोगे तो फिफ्टीन परसेंट आपको देखने को मिलेगा। हम यहाँ पे फोर्टीन परसेंट ले लेते तो थोड़ा कंजर्वेटिव होके चलते, तो फोर्टीन परसेंट का अगर एवरेज रिटर्न म्यूचुअल फंड से मिलता है तो इधर पे फिफ्टी फाइव लाख का वैल्यू क्रिएट होकर आ रहा है, यानी कि लगभग वन पॉइंट एट करोड़ के आसपास जो वेल्थ है ये क्रिएट कर सकते हैं आफ्टर फिफ्टीन ईयर्स अगर म्यूचुअल फंड में एवरेज फोर्टीन परसेंट एंड इक्विटीज़ में एवरेज एटीन परसेंट का रिटर्न इनको मिलता है। तो दोस्तों आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा कमेंट करके जरूर बताना, अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। तो ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस आप लोगों को डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। नीचे दोस्तों Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, चाहो तो ज्वाइन कर सकते हो। एंड अगर कुछ एक्स्ट्रा पाना है तो you can join us as a member. तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.